ज़रूरत पड़ती है कि लेखक सत्यापित करता है कि यह कहानी पूरी तरह उसकी कल्पना की उपज है और इसका वास्तविक जगत से अगर कोई संबंध जुड़ता है तो यह महज संयोग ही होगा। यह कहानी जिस समय लिखी गई उस समय के बारे में और लिखते हुए जो आप महसूस कर रहे थे, जो ज़ाहिर सी बात है कि हमारा एजेंडा, हमारी आइडियोलॉजी कई बार रचना में बोलती भी है और कई बार नहीं भी बोलती है, उसके बारे में कुछ आप साझा करना चाहेंगे हमसे?
क्या इंदल सत्याग्रही वाली कहानी के लिए?
हाँ हाँ।
ये तो क्या एक राजनेता की कहानी है बेचारा, वो हीरो बनने के लिए
इसमें इसमें बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन हैं, जैसे कि मतलब अखबार में अखबार कैसे नेता पैदा करते हैं, फिर टेलीविज़न कैसे नेता पैदा करने लगता है।
बहुत सारी चीज़ें देखिए उस समय।
एक ही समय में तेज़ी से आपने एक धारावाहिक जितनी तेज़ी से कहानियों को आगे बढ़ाते हैं यह, और मतलब चूंकि आप धारावाहिक लेखन से भी जुड़े रहे हैं, यह आपकी कहानी धारावाहिक लेखन के तर्ज की कहानी है और एक फिल्म का भी अपने आप में।
न्यूज़ आइटम न्यूज़ आइटम की तरह भी है कि इसीलिए सत्यापित करता है,
हम्म हम्म हाँ,
सत्यापित करता है कि इस तरह। वो एक असल में देखिए एक इंदल सिंह नवीन करके एक हमारे यहाँ एक नेता हुए जो बेचारे बीस बीस पच्चीस सालों में उन्होंने मुखिया से हर हर चुनाव लड़ा, कोई चुनाव नहीं जीत पाए।
तो ये वास्त, चरित्र वास्तविक है।
हाँ, हर चुनाव लड़ा, कोई चुनाव नहीं जीत पाए। कॉलेज, बहुत सारे कॉलेज खुले जिनके वो प्रिंसिपल बने, वो कॉलेज मान्यता प्राप्त नहीं हो पाए। <laughs> इनको जानता है उस इलाके का हर आदमी, इंदल सिंह नवीन के को सब जानता है, लेकिन ये हो कुछ नहीं पाए।
अच्छा,
बहुत बड़े कैरेक्टर थे इंदल सिंह नवीन।
अच्छा, इसीलिए आपको प्रस्तावना लिखनी पड़ेगी।
हाँ, तो वो लोक कथाओं ये सब देखिए, ये सब नायक हैं अपने समाज के, ये हो कुछ नहीं पाए, ये मैं कह रहा हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ और मेरे इलाके के लोग अभी भी, मेरे जनरेशन के लोग अभी भी वो जिंदा होंगे तो फिर भी कुछ कर रहे होंगे, हो सकता है अभी उन्होंने कुछ और नया काम शुरू कर दिया हो। वो मतलब बड़े बड़े काम किए, हो नहीं कुछ पाए। कॉलेज ने की मान्यता नहीं मिली, नहीं तो तीन कॉलेज हैं, चौधरी चरण सिंह कॉलेज और राम लखन सिंह यादव कॉलेज, सबके वो प्रिंसिपल थे। सरकार ने उन कॉलेजों को मान्यता नहीं दी। उनको कई प्रमुख पार्टियों ने देश के अपने यहाँ से चुनाव लड़ने के लिए चुनाव लड़ने के टिकट दिए। वो चुनाव एक बार बेचारे 500 वोट से हार गए थे, वो सबसे नज़दीकी उनकी हार वही थी। तो उन्होंने सत ये किया नहीं था, आत्मदाह किया नहीं था, लेकिन ये था कि वो एक बार उन मतलब किसी न किसी तरह से वो न्यूज़ में बने रहते थे हमेशा। तो उन्होंने आत्मदाह, उस समय आत्मदाह बहुत ऐसी आम बात नहीं थी जो लोग कर लिया करते हैं, आजकल थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो टेलीविज़न मीडिया का ही शुरुआती दौर था, तो मुझे लगा कि ये वो आत्मदाह करने की उन्होंने वो कर दी थी और सारी तैयारी भी कर ली थी, बाद में पुलिस ने उनको वो कर लिया था। मतलब पूरा ड्रामा उन्होंने किया, अच्छी सच्ची कहानी है। और वो वो नायक तो ऐसा है जिस पे कभी उपन्यास लिखना चाहिए।
तो हर बड़ा <laughs> काम उसने किया, हर बड़े आंदोलन शहर में जितने बड़े आंदोलन हुए सब उसने किए। बस वो हो कुछ नहीं, किसी पार्टी का नेता नहीं हो पाया, विधायक नहीं हो पाया, सांसद नहीं हो पाया, मुखिया नहीं हो पाया, किसी निगम का अध्यक्ष नहीं हो पाया, कॉलेज का प्रिंसिपल नहीं हो पाया, <laughs> लेकिन इंदल सिंह नवीन हो गया।
ये जो आपने बात कही कि कभी इस पर उपन्यास लिखना चाहिए तो उस तरह की तो आपकी कहानियाँ कई इसी संग्रह में हैं, इसके पहले वाले संग्रह में भी हैं। तो ये कहानियाँ कहानियों में आप इनको समेट कर रख देते हैं अपने उपन्यासों को या छोड़ देते हैं कि उपन्यास क्या लिखें?
अरे सच्चाई ये है निरुपम जी कि मैं अखबार से, से मैंने मतलब मैं अखबारों के लिए लिखता था और वही बहुत दिनों तक मुझे अपना प्रोफेशन वही लगता रहा। तो स्टोरी लिखने की आदत होती है, स्टोरी जो होती है हमेशा शब्दों की संख्या कितनी कम हो, अखबार की स्टोरी का मतलब वो होता है। तो कम शब्दों में लिखने की आदत हो गई, आदत हो जाती है, वो धीरे धीरे जाती है। अब मैं उपन्यास लिख लिखने की कोशिश में हूँ, शायद अब लिखूँ, <laughs> लेकिन ये सच कह रहे हैं कि वो सारी बड़ी संभावनाएं मेरे कहानी के नायकों की तरह सारी बड़ी संभावनाएं जो हैं छोटी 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 चीज़ों में शेष हो जाती हैं। तो वह जैसे मेरे नायक है, बड़ी संभावनाएं जगह के कहीं चोरी करते हुए अंत में वो जो कहानी है सुमल मास्टर की कहानी, अंत में बेचारा कहाँ पकड़ा जाता है, मुंबई में एक फिल्म फिल्म डायरेक्टर या एक्ट्रेस हीरोइन का पीछा करते करते हुए पकड़ा जाता है, ओशीवाड़ा थाने में बंद हो जाता है। तो वही है, बड़ी संभावनाएं हमेशा इसी तरह मेरी उस कहानी के नायक की तरह ख़त्म हो जाती हैं।
संयोगों से आपकी कहानियाँ बहुत बढ़ती हैं और आप कहते भी हैं आ, कहते हैं ना इंसान जो सोचता है जो चाहता है वह कम ही हो पाता है। अक्सर उसके जीवन में वह हो जाता है जिसके बारे में उसने सोचा भी नहीं होता है। ये आपकी हर कहानी में ऐसा होता है कि वो ना, नायक कुछ चाहता कुछ और है वो कुछ और है।
नहीं, एक बहुत बड़ा समाज अभी भी हिंदी भाषी में जिन इलाकों में रहता हूँ, बहुत बड़ा समाज है जो अभी भी विश्वासों के सहारे ही जीता है, उसके पास और कोई दूसरा सहारा नहीं है, तो संयोगों में ही तो जीता है। बहुत सारे हमारे जीवन में हम अनुभव करें, मार्केज ने तो लिखा है, मतलब संयोगों को बहुत सारे संयोग घटित होते हैं जो हम नहीं चाहते हैं वो हो जाते हैं, जो हम चाहते हैं नहीं हो पाते हैं। ये बहुत साधारण अनुभव है।
आपकी सारी कहानियों में कुछ इस तरह के वाक्य आते हैं जो आम तौर पर पत्रकारिता की स्टोरीज जो आपने कही उनमें होते हैं। तो आप क्या कहानी में पत्रकारिता करते हैं?
कई बार मैं कोशिश करता हूँ कि जो देखिए पत्रकारिता जो खबरें आती हैं उन खबरों के पीछे क्या खबरें छूट जाती हैं। कभी-कभी उसको उस तरह से अपराध कथा की शैली यही होती है ना कि जो घटनाएं, जो अपराध हुए उसको आप सुलझाएं।
उस तरह से सुलझाने वो कोशिश तो रहती है। कई बार मैंने कहा ही कि वो अखबार की स्टोरी लिखने की आदत ज़्यादा है तो उस शैली में मैंने बहुत लिखा है और उस शैली को मैं मानता हूँ। मार्केज जो थे वो तो यही कहते थे कि भाई पत्रकारिता और लेखन में कोई मूलभूत फ़र्क तो है नहीं, दोनों लेखन के श्रेष्ठ रूप हैं। आप पत, अच्छी पत्रकारिता भी करें और अच्छा लिखें तो वो भी लोगों को याद रहता है।
तो अब
भाषा ऐसी होनी चाहिए, पत्रकारिता का मतलब क्या है कि भाषा ऐसी होनी चाहिए जो हर तरह के लोगों तक कम्युनिकेट करे, पढ़े लिखे विद्वानों में और आम जनों में। मनोहर श्याम जोशी कहते थे कि ऐसी भाषा, मतलब ये आदर्श भाषा है जिसको मार्केज ने अपने लेखन में पकड़ा कि विद्वतापूर्ण चीज़ इतनी सहज भाव से कहा जाता है कि सब समझ जाते हैं।
तो अब आप सबसे सवाल आमंत्रित हैं। प्रभात जी से कोई सवाल?
हुआ है। आ, मैं आशा करता हूँ कि दो तीन जो छोटे छोटे सवाल हैं वे आप स्मरण रख पाएंगे। एक तो ये है कि आप जानकी पुल ब्लॉग चला रहे हैं और सब जानते हैं कि वो एक लोकप्रिय ब्लॉग है, तो जिससे ये पता चलता है कि आप इंटरनेट की दुनिया से, हिंदी इंटरनेट की दुनिया से लंबे समय से जुड़े हुए हैं और काफ़ी पॉपुलर है। तो इंटरनेट से जो ये आपका संपर्क है उसका आपके लेखकीय जीवन के साथ क्या संबंध है, इसके ऊपर थोड़ा सा आप कृपया बताइएगा। दूसरा, आपने सीतामढ़ी के अंधेरे की बात की, तो क्या सीतामढ़ी के अंधेरे ने आपकी ज़िंदगी में कोई उजाला भी भरा है? तीसरा सवाल ये है कि अभी वो सिद्धार्थ चौधरी यहाँ बैठे थे, शायद अभी वापस आ जाएंगे, बीच में गए हैं, तो उन्होंने भी बिहार की पृष्ठभूमि पे एक आ, पटना रफकट के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन कल डे स्कॉलर जो दिल्ली में छात्र, बिहारी छात्र, उनको केंद्र में रख के उन्होंने लिखा है।
जी, पटना रफकट।
तो यदि आपने उनकी रचनाएं पढ़ी हों तो उनमें और आप अपने में क्या फ़र्क महसूस करते हैं इस पर?
नहीं, मैं सिद्धार्थ जी और अपने लेखन के फ़र्क पे तो नहीं, इंटरनेट वाली बात आपने बहुत अच्छी कही कि उससे मेरा, कि इंटरनेट से मेरा, मैं जानकीपुल डॉट कॉम नाम से मैं ब्लॉग चलाता हूँ और इंटरनेट से मेरा जुड़ाव है, तो उसने मेरे लेखकीय जीवन को कितना, किस रूप में प्रभावित किया, ये आपने बहुत अच्छा सवाल सर उठाया है। तो इसका मुझे सबसे अच्छा जो लगता है वो ये आप देखिए कि इंटरनेट से के आने से, ब्लॉग्स के आने से लेखकों के, नए लेखकों की कितनी बड़ी जमात आई है और उसमें बहुत लोग बहुत अच्छा लिख रहे हैं। इंटरनेट ने जो सबसे बड़ा काम किया है हिंदी वालों के लिए, जो मुझे पर्सनली जाती तौर पे लगता है सर, वो ये है कि इसने सीधा सीधा पाठकों से हमें जोड़ा है। हम बहुत अगर पाँच हज़ार, सात हज़ार लोगों से जुड़े होते हैं, मेरे ब्लॉग को चालीस पचास हज़ार लोग पढ़ते हैं महीने में, अगर इतने लोगों से हम जुड़े हुए हैं तो अच्छा पढ़ने आते हैं समय अपना नष्ट करके, और वो सीधा जुड़ते हैं। अब तक क्या था, कोई बड़ा पाँच बड़े लोग अगर कह दें कि वो बड़ा अच्छा राइटर है तो उसको सब कहते थे बड़ा अच्छा राइटर है। अब सीधा रीडर खुद कह देगा ना कि अच्छा लिखता है, बुरा लिखता है, और हम बता देते हैं ना, आप आपकी ज़रूरत नहीं है हमें। ये काम इसने किया है, लेखकों में एक बड़ा आत्मविश्वास पैदा किया है। और एक बहुत जो यंग जनरेशन, नई नई पीढ़ी जो हिंदी लेखकों की आई है, वो अपने पाठकों के भरोसे बहुत सारे लोग उसमें खड़े हैं जिनके बहुत अच्छे पाठक हैं और जिस जिसके लेखन को लोग सीधा पढ़ रहे हैं, उसके लिए उससे किताब ढूँढने कहीं नहीं जाना पड़ रहा है। तो एक ये तो प्रभाव किया ही है। और सीता, दूसरा सवाल सर आपका था कि सीतामढ़ी ने कोई आपके जीवन में उजाला, तो मैं तो उन उजालों मतलब मैं खुद उसका एक प्रतिनिधि हूँ और वहाँ की मैं वहाँ के जीवन को दिखाता हूँ तो कहीं ना कहीं वो जीवन तो उजाला ही था मेरे लिए। और मैंने अभी कहा भी था कि मुझे सबसे अच्छा अपने जीवन का वो दौर ही शायद लगता है, इसलिए मैं बार बार वहाँ की कहानियाँ लिखता हूँ।
उसकी उसके बीज तो सीतामढ़ी में।
हाँ हाँ तो मैं तो उसको फ़ख्र के साथ लिखता भी हूँ और कहता भी हूँ।
लेकिन आ,
बोले।
जी मैं नहीं पूछा। नहीं पर मैं तो वैसे ही।
नहीं, आपका बहुत बढ़िया अच्छा बहुत अच्छा सवाल है सर। मैं इसका जवाब शुरू में ही दे चुका हूँ। ए के रामानुजम साहब की बात मैंने कही थी कि आप जितना अपने देश से दूर होते हैं उसको उतनी निरपेक्षता से देख पाते हैं। तब शायद मैं लेखक ही नहीं होता, मुझे तो दिल्ली आने पर लगा कि लेखक भी हो सकते हैं, हम लेखकों की संगत में आए होते, आए तभी तो लेखक बना, तो मैं लेखक ही इस ये नज़रिया तब बिल्कुल नहीं आया होता। तब हो सकता है मुझे वहाँ की कहानियाँ लिखना ख़राब लगता और तब मुझे निर्मल वर्मा जैसे जैसी कहानियाँ लिखना अच्छा लगता उस परिवेश में रह के। धन्यवाद सर।